नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। महाशिवरात्रि में अब कुछ ही दिन बाकी है। अगर आप चाहते हैं कि आपके ज़िंदगी में सुख, धन, शांति, नौकरी, सफलता, प्रगति, संतान, प्रेम, प्रमोशन, विवाह, हर समस्या दूर हो, तो आप हमारे साथ बने रहिए। हम आपको बताएंगे कि महाशिवरात्रि पर चमत्कारिक उपाय करके कैसे आप अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। हम आपको बताएंगे पंद्रह चमत्कारिक मंत्र जिसका जप करके आप अपनी ज़िंदगी की सारी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। तो लेकिन उसके पहले एक महत्वपूर्ण बात देखिए, जो भक्त भोले बाबा की आराधना करता है उसे माँ पार्वती और भोले त्रिपुरारी हर कामनाएं पूर्ण करते हैं और सभी संकट दूर हो जाते हैं। तो महाशिवरात्रि के मौके पर हम आपको पंद्रह ऐसे चमत्कारिक मंत्र बता रहे हैं जिसका जप करने से जीवन की हर तरह की समस्याएं दूर होगी। आपको सुख मिलेगा, धन मिलेगा, शांति मिलेगी, नौकरी मिलेगी, सफलता मिलेगी, प्रगति मिलेगी, समृद्धि मिलेगा, संतान मिलेगा, प्रेम, प्रमोशन, विवाह और बीमारी की हर दिक्कत दूर होगी। तो हम सीधा चलते हैं, क्या है महामंत्र। देखिए, ये पंद्रह महामंत्र है। इस मंत्र को आपको कम से कम तीन बार जप करना है और मंत्र जप करने से पहले आपको भगवान शिवलिंग पर जल की पतली धारा अर्पित करना है और कम से कम तीन बेलपत्र आपको अर्पित करने हैं। उसके बाद इस मंत्र का जप आपको शुरू करना है। मंत्र जप करने के बाद आप भगवान शिव से जो आपकी मनोकामना है उसकी पूर्ति की आप कामना करें, प्रार्थना करें। तो मंत्र, पहला मंत्र है ओम शिवाय नमः। दूसरा मंत्र है ओम सर्वात्मने नमः। तीसरा मंत्र है ओम त्रिनेत्राय नमः। चौथा मंत्र है ओम हराय नमः। पांचवा मंत्र है ओम इंद्रमुखाय नमः। छठा मंत्र है ओम श्रीकंठाय नमः। सातवां मंत्र है ओम वाम देवाय नमः। आठवां मंत्र है ओम तत्पुरुषाय नमः। नौवां मंत्र है ओम ईशानाय नमः। दसवां मंत्र है ओम अनंत धर्माय नमः। ग्यारहवां मंत्र है ओम ज्ञान भूताय नमः। बारहवां मंत्र ओम अनंत वैराग्य सिंहाय नमः। तेरहवां मंत्र ओम प्राधानाय नमः। चौदहवां मंत्र है ओम व्योमात्मने नमः। पंद्रहवां मंत्र है ओम युक्त के साथ रूपाय नमः। ओम युक्त के साथ रूपाय नमः। अगर आप इन मंत्रों का जप महाशिवरात्रि के दिन रात के समय करते हैं तो आपकी ज़िंदगी की हर समस्या दूर होगी। लेकिन मंत्र जाप के क्या है तरीके, हम आपको बताते हैं। देखिए, मंत्र जाप आपको कम से कम तीन बार करना है। उसके बाद आप चाहे तो नौ बार कर सकते हैं, 27 टाइम्स, 51 टाइम्स या तो 108 बार भी कर सकते हैं। अगर आप इस मंत्र को, मंत्र का जाप करते हैं 108 बार तो आप रुद्राक्ष की माला से करना है, नहीं तो अगर आप तीन बार करते हैं तो आप अपने उंगली से भी कर सकते हैं, अपने अंगुल पर भी मंत्र का जाप कर सकते हैं।
इस मंत्र का जप अगर आप शिव गायत्री मंत्र के साथ करते हैं तो ये ज़्यादा फलदायक होता है और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। तो शिव गायत्री मंत्र क्या है? वो है ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्। अगर आप इन मंत्रों का जप शिव गायत्री मंत्र के साथ करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी ज़िंदगी की हर समस्याएं पूर्ण होगी। तो आपको ये ध्यान रखना है कि मंत्र का जाप कम से कम आपको तीन बार करना है, नहीं तो आप नौ बार कर सकते हैं, सत्ताईस बार कर सकते हैं, इक्यावन बार कर सकते हैं, नहीं तो एक से आठ बार आप कर सकते हैं। जैसी आपकी सुविधा हो, जितना आपके पास समय हो, उस समय के अनुसार इन मंत्रों का आप जप करें। महाशिवरात्रि के दिन आप सुबह में भी कर सकते हैं और रात में भी कर सकते हैं। देखिए, शिवरात्रि का मतलब होता है रात्रि, यानी आपको रात्रि का पूजा ज़्यादा फलदायक होगा। तो अगर आप ये पूजा रात में आठ या नौ बजे के बाद करते हैं, इन मंत्रों का जाप करते हैं, तो निश्चित रूप से आपकी ज़िंदगी में जो भी समस्याएं हैं, जो भी मनोकामनाएं हैं, वो मनोकामनाएं आपकी पूर्ण होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि उनके जीवन में जो भी दिक्कत है, इन मंत्रों का जप करके महाशिवरात्रि के दिन वो अपने ज़िंदगी की सारी समस्याएं खत्म कर सकते हैं। उनके ज़िंदगी में जो मनोकामना है वो मनोकामनाएं की पूर्ति भी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।